बिसमिल्हाइब अस्सलाम वालेकूम और वेलकम टू माइक कुकिंग चैनल तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी तो रेसिपी कुछ यूँ है के हम बना रहे हैं आज चिकन चीज रोल जो के बहुत ही मज़ेदार बनते हैं तो चलिए स्टा नमक टीस्पून और यह देखिए इसमें बॉइल आ चुका है इसे में रखूंगी 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर चिकन को गलने तक के लिए तो देखिए चिकन हमारा गल चुका है और अब मैं इसके पानी को खुशक कर लूँगी चिकन में ही तो देखिए पानी को खुश कर लेंगे तो यह देखिए हमने इसके रेशा कर लिया है अब मैं इसमें डालूंगी वन टीस्पून ब्लैक पेपर और हाफ टीस्पून कुटीवी लाल मिर्च और टू टेबले स्पून मैंने इसमें मायनीज एट किया है इस पाइसे आप कम यह जादा अपने हिसाब से कर सकते हैं चीज लिए मैंने एक प्याली के करीब वो इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करते वक्त मुझे इसमें यह मायनीज कम लगा तो मैंने इसमें टू टेबले स्पून और मायनीज एट किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है तो यह अच्छे से mix हो चुका है अब एक प्याली लेंगे और इसमें लिया है मेने two table spoon मेदा और इसमें डाला है मेने पानी इस अच्छे से गाड़ा सा इसका paste बना लेंगे तो यह देखें paste ready हो चुका है तो अब हम लेंगे यहाँ पर रोल पटी और इसमें एड़ करेंगे फिलिंग को फिलिंग को आप कम या जादा ले सकते हैं और इसे फॉल्ड करेंगे इस तरीके से तरीके से इसी तरीके से हम दूसरा रोल भी रेडि कर लेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को करिए लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब कमेंट्स के लाजमी बताइएगा क्या आपको मेरी ये रेसिपिक कैसी लगी इसी तरीके से हम सारे रोल रेडि कर लेंगे तो देखिए मैंने यहाँ पर सारे रोल रेडि कर लिए है अब हम इने करेंगे फ्राइए एक पेन लेंगे और इसमें ओईल लेंगे ओईल हमें इतना लेना है कि अच्छे से रोल डिप हो जाए और लोटू मीरियम फ्लेम पर हम इसे फ्राइए करेंगे तो देखिए फ्राइए हो चुके हैं एक साइट से हम इसकी चेंज कर लेंगे तो यह देखिए रोल हमारे फ्राइ हो चुके हैं फाइना लुक इनकी आपको मैं अभी दिखाती हूँ कि यह किस तरह से बने हैं कितने मज़ेदार बने हैं जरूर बनाईए इन्हें और मुझे कमेंट्स करके लाज़ी मुताईए कि काथ के यह रेसिप आपको कैसी लगी तो देखिए कितने मज़ेदार और यमी चीजी चिकन चीज रॉल रेडी हो चुके हैं नेक्स वीडियो तक के लिए अल्ला हाफिज